Hello everyone, welcome to G Centrick. तो दोस्तों, in the recent trend series digital electronics में आज हम लोग डिस्कशन कंटिन्यू कर रहे हैं Sequential Circuit का। सो, मुझे उम्मीद है कि आप सभी ने अभी तक के सेशंस को अटेंड किया होगा और काफ़ी हद तक आपने एक Sequential Circuits में किस तरह के क्वेश्चंस फ्रेम हो रहे हैं इसका एक आइडिया आपको मिला होगा। अभी इसमें काफ़ी क्वेश्चंस बचे हुए हैं, तो वन बाय वन क्लासेस में हम इनको डिस्कशन करते रहेंगे। सो, चलिए दोस्तों, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं from the very first question. दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया है GATE इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग 2022, यानी कि इसी साल के इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के पेपर में। सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं, फिर समझेंगे क्या इसमें बात की गई है। The maximum clock frequency in megahertz of a four stage ripple counter. Guys, आपको दिया गया है एक फोर स्टेज का ripple counter, okay, utilizing flip flops with each flip flop having a propagation delay of 20 nanosecond is rounded off to one decimal place. आपसे ये पूछा गया है कि कोई फोर स्टेज का रिपल काउंटर है, ओके, जिसके अंदर आपको एक फ्लिप फ्लॉप की अगर हम बात करें, सिंगल फ्लिप फ्लॉप, उसका प्रोपेगेशन डिले दिया गया है 20 नैनो सेकेंड का है, यानी कि उस पर जो भी इनपुट अप्लाई किया जाएगा उस पर्टिकुलर फ्लिप फ्लॉप पर, आप जानते हैं 20 नैनो सेकेंड के बाद वो प्रोपेगेट होगा, ऐसा मेंशन किया गया है। और आपसे पूछा गया है कि इसकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम हम कितनी रख सकते हैं, यानी कि कितनी, अ, कितनी मैक्सिमम क्लॉक फ्रीक्वेंसी इसके लिए सुटेबल होगी, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन क्लियर हो गया है सभी को, यानी कि एक फोर स्टेज रिपल काउंटर हमने डिजाइन किया। अब ऑब्वियसली आप जानते हैं फोर स्टेज रिपल काउंटर है, इसका मतलब है कि उसमें चार फ्लिप फ्लॉप यूज किए गए होंगे, ओके। हर एक फ्लिप फ्लॉप का प्रोपेगेशन डिले आपको दिया गया है 20 नैनो सेकेंड। बात समझ में आ गई इतनी, ओके। अब आपसे ये पूछा गया है कि जो क्लॉक हम अप्लाई कर रहे हैं, एक्सटर्नल क्लॉक हम जो अप्लाई कर रहे हैं, उसकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम कितनी हम रख सकते हैं, यानी कि क्लॉक का जो मिनिमम पॉसिबल टाइम पीरियड क्या होना चाहिए, ये आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया गया है। दैट्स अ क्वेश्चन। क्वेश्चन मैंने एक्सप्लेन कर दिया है और मुझे उम्मीद है ये डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है दोस्तों, ओके। मैं इसको हालांकि एक्सप्लेन भी कर दूंगा कॉन्सेप्ट के अलॉन्ग विथ, बट जस्ट आपने अगर क्लासेस अटेंड की हुई हैं Sequential Circuits की, तो मैं समझता हूँ this is just a formula based question. आपको फॉर्मूला याद होगा और आप आंसर फाइंड इसमें कर लेंगे। कोई बहुत हैवी ट्रिक्स इसमें रिक्वायर्ड नहीं है to answer this question, okay. I am just hoping that कि आप सभी लोग इसको एक बार एक बार ट्राई कर रहे होंगे। और सबसे पहले आप एक काम कीजिए, स्क्रीन को पॉज कीजिएगा और क्वेश्चन को नोट कर लीजिए आप, ओके। नोट किया सबने क्वेश्चन कंप्लीट, ओके। चलिए अब एक बार जल्दी से आप इसको अपने लेवल पर ट्राई कर लें।
चलिए अब मैं सॉल्व कर रहा हूं डेफिनेटली आप सभी के लिए। सबसे पहले अगर हम क्वेश्चन को समझें यहां से, तो maximum clock frequency in megahertz आपसे पूछी गई है। चार स्टेज का रिपल काउंटर, ध्यान से समझिएगा, जैसे एक दो तीन एंड चार, ये ऐसा कोई डिसेंडिंग ऑर्डर में नहीं है फ्लिप फ्लॉप्स का आकार, ओके, जस्ट टू अंडरस्टैंड है। फ्लिप फ्लॉप वन है ये, फ्लिप फ्लॉप टू है, फ्लिप फ्लॉप थ्री है एंड फ्लिप फ्लॉप फोर है। लेट मी रिकॉल यू, यहां पर एक फ्लिप फ्लॉप एक्सटर्नल क्लॉक से कनेक्ट किया जाता है, ओके, और इसका जो आउटपुट है वो एक्ट करता है as a clock for the second, और इसका आउटपुट एक्ट करता है थर्ड के लिए क्लॉक, एंड इसका यहां पर, और सभी फ्लिप फ्लॉप टॉगल मोड पर ऑपरेट करते हैं। वेरी रफ डायग्राम मैं यहां पर बना रहा हूं, आप सभी इस पूरे डिस्कशन से अच्छे तरीके से अवेयर हैं, ओके, तो बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत है नहीं है सच, तो समझिएगा ध्यान से। अब हम जानते हैं रिपल काउंटर है दोस्तों, तो रिपल काउंटर के अंदर सभी फ्लिप फ्लॉप अलग-अलग समय पर ऑपरेट होते हैं। यानी कि अगर मैं किसी एक पर्टिकुलर केस की बात करूं तो पहले इस पर हमने क्लॉक अप्लाई की, इसने आउटपुट जनरेट किया, और इसका आउटपुट अगर जीरो से वन जा रहा है और ये क्लॉक पॉजिटिव एज है तो दोस्तों ये वाला फ्लिप फ्लॉप ट्रिगर्ड हो जाएगा, ओके, अदरवाइज ये ट्रिगर्ड नहीं होगा। अगर ये पॉजिटिव एज है तो ये जीरो से वन जब जाएगा दूसरा वाला फ्लिप फ्लॉप तो तीसरा वाला ट्रिगर्ड हो जाएगा। सिमिलरली अगर ये जीरो से वन जाएगा तो ये फोर्थ वाला ट्रिगर्ड हो जाएगा। यानी कि सभी flip flop one by one operate होंगे। अगर ऐसी कोई सिचुएशन है जिसमें सभी फ्लिप फ्लॉप्स को ऑपरेट होना है तो पहले ये ऑपरेट होगा, इसके बेसिस पर ये ऑपरेट होगा, फिर ये ऑपरेट होगा और फिर ये ऑपरेट होगा। यानी कि हमें यहाँ पर जो क्लॉक टाइम पीरियड हम रखते हैं, हालांकि ये फॉर्मूला मैंने ऑलरेडी क्लासरूम में डिस्कस किया हुआ है और आप सभी को याद भी होगा, वो रखा जाता है small N T P D flip flop. Understood है गाइज? रिंग काउंटर के अंदर हम जानते हैं यहां पर सभी फ्लिप फ्लॉप सिंक्रोनाइज्ड होते हैं, तो रिंग काउंटर के अंदर एक साथ सभी फ्लिप फ्लॉप ऑपरेट होते हैं। दैट्स वाई हमें किसी भी फ्लिप फ्लॉप के लिए पर्टिकुलरली क्या नहीं करना होता है, वहां पर आपको जरूरत नहीं होती है अलग-अलग प्रोपेगेशन डिले काउंट करने की, सिर्फ वहां पर सेटअप टाइम काउंट किया जाता है क्योंकि डेटा बार-बार चेंज होकर आता है, तो सेटअप टाइम वहां पर इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन यहां पर सेटअप टाइम का कोई रोल नहीं है क्योंकि सभी flip flop already toggle mode पर ऑपरेट करते रहते हैं। तो ये है टी क्लॉक, ओके। आपको एक फ्लिप फ्लॉप का टाइम डिले दिया गया है, ट्वेंटी नैनो सेकेंड है, ओके, और स्मॉल एन की वैल्यू भी दी गई है, नंबर ऑफ फ्लिप फ्लॉप्स।
So in this formula we know that n is what? Number of flip flops. तो नंबर ऑफ फ्लिप फ्लॉप्स कितने यहाँ पे लगेंगे वो मेंशन है, हर एक फ्लिप फ्लॉप का प्रोपेगेशन डिले मेंशन है। Can we have the value of T clock also? Yes. So T clock is 4 time 20 nanosecond. Am I right or not? Yes. Guys, clock की मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी आपसे पूछ ली गई है, तो F clock max, let me tell you, F clock का जनरल फॉर्मूला जो होगा, जैसे यहां से अगर हम देखें तो एफ क्लॉक का जनरल फॉर्मूला होता है is less than और equal to 1 upon T clock. Okay, अब इसकी मैक्सिमम वैल्यू गाइस क्या हो सकती है? डेफिनेटली आप बोल सकते हैं is equal to 1 upon T of clock. Understood है? तो गाइज यहां पर मुझे ऐसे नहीं बोलना चाहिए, मुझे यहां पर रखना चाहिए 1 upon plus minus N T P D, क्योंकि क्लॉक फ्रीक्वेंसी इसके तो रेसिप्रोकल ही होगी हमेशा डेफिनेटली, लेकिन आप जानते हैं ये इसके रिलेशन में इस तरह से होती है। अब यहां से 1 अपॉन टी क्लॉक हम लिखेंगे तो 1 upon T clock means, uh, this 4 into twenty eight T nano है, टेन पावर माइनस नाइन आ जाएगा। यस, ओके। यहां से अगर हम इसको रीअरेंज करें तो ऊपर पहुंच गया टेन टू पावर नाइन। मेगाहर्ट्ज में पूछा गया है, मेगाहर्ट्ज में पूछा है, इन मेगाहर्ट्ज, यस। तो टेन टू द पावर सिक्स को यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, टेन टू पावर थ्री यहाँ पर रहेगा, टेन टू पावर सिक्स यहाँ पर रहेगा, in hertz divided by eighty, hundred by eight, so it will be one, okay, uh, one twelve point one something as I think, okay, 12.1 megahertz. अब आप कैलकुलेटर से इसकी एग्जैक्ट वैल्यू जो भी आती है निकाल लेना। So this is the maximum clock frequency जिसको हमें कंसिडर करना चाहिए for the smooth operation of this 4 bit ripple counter. यानी कि इस 4 स्टेज रिपल काउंटर को अप्रोप्रिएटली ऑपरेट होने के लिए आप अधिकतम जो क्लॉक फ्रीक्वेंसी ले सकते हैं वो है 12.1 मेगाहर्ट्ज। That's simple answer. Understood है सभी को? चलिए तो स्क्रीन को पॉज करें, और कॉन्सेप्ट बहुत, अ, सिंपल था इसका, है ना। इसमें अगर मान लीजिए यहीं पर आपको रिंग काउंटर में दे देता, 4 स्टेज का रिंग काउंटर, तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, आप बोलते T clock is equal to 1 upon T P D flip flop. लेकिन वहां पर एक चीज और इंपॉर्टेंट हो जाती है, सेटअप टाइम, क्योंकि आप जानते हैं कि रिंग काउंटर के अंदर लॉजिक रोटेट हो रहा है, तो डेफिनेटली जैसे मान लीजिए किसी एक क्लॉक पर आउटपुट जनरेट हुआ और उसके इमीडिएटली आफ्टर अगर मैं दूसरी क्लॉक अप्लाई कर दूंगा तो जो सेटअप टाइम चाहिए डेटा को, वहां पर आपको सेटअप टाइम क्या है, अच्छा बताओ, मिनिमम टाइम क्लॉक अप्लाई करने से पहले डेटा को जो उपलब्ध कराने का समय है वो अगर आप नहीं देंगे तो डेटा वहां पर इनपुट टर्मिनल पर अवेलेबल ही नहीं होगा फॉर द प्रोपगेशन। अंडरस्टूड है? तो नेक्स्ट स्टेज में प्रोपगेट हो सके इसके लिए हम वहां पर सेटअप टाइम को भी तवज्जो देते हैं। यानी कि रिंग काउंटर अगर ये होता तो आंसर होता T clock is greater than and equal to T P D flip flop plus T setup time. हालांकि ये सब बातें हमने डिस्कस करी हुई हैं। ओके, बात समझ में आ गई सभी को। तो बेसिक क्वेश्चन था, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में पूछ लिया गया था। सो मुझे उम्मीद है कि जितने लोगों ने डिजिटल जस्ट पढ़ी होगी उन्होंने भी इसको सही आंसर कर दिया होगा। तो I would like to say this question is just a basic category question. Okay, basic ही है ये क्वेश्चन। आगे बढ़ सकते हैं, let's talk about the next question guys. उससे पहले छोटा सा अनाउंसमेंट आपके लिए, Digital Electronics को वेरी अफोर्डेबल फी स्ट्रक्चर पर आप ज्वाइन कर सकते हैं G-Centrick पर। इसके लिए आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें और टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ पिज़्ज़ा से भी कम प्राइस में आप इससे पढ़ सकते हैं। ओके, सो, बात uh, मतलब यह है कहने का कि आप अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो हो सकता है कि आप अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर रहे हो और चीज़ें आपको समझ में भी आ रही हों। बट मैं हमेशा कहता हूं कि आपका जो प्रिपरेशन टाइम है अगर वो टेन आवर्स आप इन अ डे पढ़ रहे हैं तो उसका इफेक्टिव टाइम कोचिंग या किसी हम एक्सपर्ट से पढ़ते हैं सब्जेक्ट तो आपका वो बढ़ जाता है। कुल मिला के ये है कि अगर आप जितनी चीज़ें टेन आवर्स में कवर कर रहे हैं उतनी चीज़ें आप फाइव आवर्स में ही कवर कर सकते हैं अगर आप उनको सिस्टमेटिक पढ़ते हो तो। ओके, बाकी it's up to your choice definitely, but I would like to suggest you कि आप इसे बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। और कहीं से मान लीजिए आप पढ़ भी रहे हैं ऑलरेडी और आपका कॉन्सेप्ट उतना स्ट्रांग आपको नहीं फील हो रहा है तब भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए बहुत अफोर्डेबिलिटी है, फ़ी बहुत कम है, इन सब बातों से आप ये ना सोचें कि कंटेंट वाइज कोई कॉम्प्रोमाइज़ होगा या इतना अच्छा नहीं होगा, कैसा ही होगा क्या पता। बिल्कुल भी आपको ऐसा कुछ भी इशू नहीं है। इसके डेमोन्स्ट्रेशन YouTube पर अवेलेबल है, वहाँ पर आप देखें, संतुष्टि करें, देन आप उसको ज्वाइन करें। ऐसा नहीं है कि एकदम एकदम से आपके लिए दे दिया गया कि भाई ये कोर्स है आपको ज्वाइन करना पड़ेगा, you have to pay the fee, no no. बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, आप सेटिस्फैक्ट्री लेवल तक जाएं तब आप उसे ज्वाइन करें, एंजॉय करें। पहले YouTube जहाँ पर आप ये वीडियो देख पा रहे हैं वहीं पर आप देखें तो डिजिटल की प्लेलिस्ट है, वहाँ पर आप अटेंड करें उसको, और जब आप अटेंड करें देन यू विल रियलाइज़ कि हाँ किस तरीके से पढ़ाया गया, फिर आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, मुद्दे की बात करते हैं। चलिए let's read this question. The digital circuit shown, एक आपको लॉजिक सर्किट यहाँ पर चित्र में दिखाया गया है। ओके, डी फ्लिप फ्लॉप लगे हुए हैं तीन। ओके, और ये क्वेश्चन GATE इंस्ट्रूमेंटेशन इसी साल 2022 में इसे पूछा गया है। ओके, और एक नॉर GATE भी यहाँ पर कनेक्टेड है जो कि Q1 Q2 के आउटपुट को एज अ इनपुट यहाँ से ले रहा है। Q1 Q2 as a input है नॉर GATE के लिए, और ये डी नॉट यानी कि पहले वाले फ्लिप फ्लॉप पर इसको भेज रहा है।
अंडरस्टूड है। और अगर हम क्लॉक की बात करें दोस्तों तो ये सिंक्रोनाइज्ड क्लॉक इस पर अप्लाई की गई है, यानी कि जो काउंटर है वो सिंक्रोनस काउंटर है। सिंक्रोनस काउंटर आप जानते हैं सभी फ्लिप फ्लॉप क्या है, सिंक्रोनाइज्ड हैं, एक साथ ऑपरेट हो रहे हैं। All the flip flops are operating simultaneously, यानी कि जैसे क्लॉक ऑन होगी सभी फ्लिप फ्लॉप एक साथ काम करना शुरू कर देंगे। आपसे पूछा गया है is a divide by five counter, is a divide by seven counter, is a divide by eight counter, does not function as a counter due to disjoint cycles of states. आपसे चार ऑप्शंस में एक आंसर आपको इसमें से बताना है। That's a question. सो मैं कहूंगा ये मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है, बहुत ट्रिकी नहीं है, ओके, लेकिन सॉल्व करना पड़ेगा। तो that's why it's a moderate level question. So आप स्क्रीन को पॉज करें, सबसे पहले क्वेश्चन को नोट कर लें। मैं थोड़ा साइड हो जाता हूँ, आप क्वेश्चन को फटाफट से नोट करें। नोट किया है सबने? ओके, चलिए अब नोट करने के बाद आप इसे एक बार अटेम्प्ट करें, अपने लेवल पर ट्राई करें। Then I am here to solve this question. मैं डेफिनेटली इसे सॉल्व करूंगा, निश्चित तौर पर मैं सॉल्व करने के लिए यहाँ पर खड़ा हूँ, but I would like to suggest you सबसे पहले आप इसे एक बार ट्राई कर लें। चलिए अब मैं सॉल्व कर रहा हूँ इसको। हमें, अ, जैसा देख पा रहे हैं हम सभी डी फ्लिप फ्लॉप्स हैं, ओके, सिंक्रोनाइज्ड हैं, मींस जैसे जैसे क्लॉक यहाँ पर अप्लाई होगी वैसे वैसे सभी फ्लिप फ्लॉप यहाँ पर क्या होंगे, एक साथ ऑपरेट होंगे। अब इन पर इनपुट क्या है उसके अकॉर्डिंग आउटपुट जनरेट होगा निश्चित तौर पर, लेकिन ट्रिगर जिसको हम बोलते हैं कि इनपुट प्रोसेस तो हो, इनपुट एग्जीक्यूट तो हो, तो वो एक साथ इन सभी को प्रोवाइड किया गया है। ओके, अब हम यहां पर इसकी स्टेट को जानें उससे पहले ये समझ लेते हैं कि ये स्टेट डिफाइन क्या कर रही है बेसिकली। अगर आप सबसे पहले मैं इसकी ट्रुथ टेबल यहां पर बना रहा हूं गाइस, यहां पर आपसे बोला गया है कि ये एक डिवाइड बाई फाइव काउंटर है। पहले इस बात का मतलब समझते हैं क्या है। मान लीजिए आपने, मान लीजिए आपने जितनी clock frequency small F apply करी, okay, small F clock frequency apply करी, अब आपका जो काउंटर ऑपरेट हो रहा है वो कितने स्टेट के बाद अपने आप को रिपीट कर रहा है। ध्यान से सुनना, कितने स्टेट के बाद अपनी स्टेट्स को रिपीट कर रहा है। जैसे मान लीजिए कोई सिंपल मैं एक, अ, अप काउंटर की बात करूं तो सपोज हमने कंसिडर किया zero one two three four five, ऐसा एक काउंटर है जिसके अंदर zero one two three four five ये नंबर्स जनरेट हो रहे हैं। तो इसमें कितनी स्टेट्स हो गए, जीरो जनरेट हो रहा है, एक हो गया, one two three four five, कितने स्टेट हो गए, सिक्स स्टेट हो गए, यानी कि ये मोड सिक्स का काउंटर है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं ये डिवाइड बाय सिक्स काउंटर है? यस, क्योंकि जितने नंबर ऑफ स्टेट्स जनरेट हो रहे हैं वो क्या हो गया, वो मॉडुलस नंबर हो गया। ओके, अब जरा याद करो किसी काउंटर का मॉडुलस नंबर अगर कैपिटल एम है तो उस पर clock frequency small M F apply की जाए तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी होती है एफ बाय एम।
तो यहाँ पर यही इसका मतलब है, डिवाइड बाय फाइव मतलब मॉडुलस नंबर फाइव है, डिवाइड बाय सेवन मतलब मॉडुलस नंबर सेवन है, डिवाइड बाय एट मतलब मॉडुलस नंबर एट है। ओके, और लास्ट ऑप्शन बोल रहे हैं कि भाई ऐसा कोई काउंटर बन नहीं रहा है, इसमें कुछ भी, भी रैंडम इसमें चल रहा है जो कि एक प्रॉपर एग्जीक्यूशन नहीं है। हाँ, चार ऑप्शन कुछ भी हो सकता है। ओके, तो आपको जस्ट इसमें जस्टिफाई इसको करना है। दैट्स अ क्वेश्चन। समझ में आ गया क्वेश्चन सभी को? ओके, अब हमें बेसिकली क्या करना है, एक एक क्लॉक को अप्लाई करना है और देखना है कितने डिफरेंट आउटकम्स जनरेट हो रहे हैं। हमारे पास दोस्तों जितने डिफरेंट आउटकम्स जनरेट होंगे वही इसका मॉडुलस नंबर होगा, वही इसका डिवाइड बाय जो इसका नाम पूछा वही आंसर होगा। दैट्स ऑल। अंडरस्टूड है क्वेश्चन सभी को? आगे बढ़ा जा सकता है। चलिए सबसे पहले हम बात करें क्लॉक फ्रीक्वेंसी की। तो this is the clock and हमारे पास जो फ्लिप फ्लॉप्स हैं उनके आउटपुट्स हैं रिस्पेक्टिवली Q2, Q1, Q0। किसी भी सीक्वेंस में आप लिखें कोई फर्क नहीं पड़ना, क्योंकि आपको डिफरेंट आउटपुट्स यहाँ पे देखने हैं। ये मैंने Q2, Q1, Q0 लिख दिया, जैसे हम शुरुआत से लिखते आ रहे हैं वैसे ही। ऑल जीरो पर मैंने मान लिया इनिशियली, सन्नाटा है चारों तरफ, है ना, इनिशियली ऑल जीरो है। अब आप पहली क्लॉक अप्लाई करेंगे तो देखते हैं क्या होता है। चलिए सबसे पहले let's apply the first clock pulse guys. See the very first clock हम जब अप्लाई करते हैं तो सभी फ्लिप फ्लॉप ट्रिगर हो गए, ट्रिगर हो गए। ओके, क्यू वन पर क्या है, अब मैं यहां लिखता जाऊंगा, अगली बार मैं इरेज करता हूं, ठीक है। जीरो, क्यू टू पर क्या है बोलो, zero, zero zero NOR gate पर भेजते हैं तो जनरेट करता है वन। यस और नो? नॉर गेट में वन जनरेट होने की एकमात्र कंडीशन है दोनों इनपुट जीरो होना चाहिए। अगर एक इनपुट भी वन हो गया तो नॉर गेट का आउटपुट जीरो आएगा भैया, और गेट का जस्ट कॉम्प्लीमेंट है बिल्कुल। तो ये वन इसको मिला यहां से गाइज, यहां पर आ गया वन, ओके है। अभी हमने पहली क्लॉक अप्लाई नहीं की, ध्यान दीजिएगा, पहली क्लॉक हमने अप्लाई नहीं की है, हमने क्यू नॉट को माना है जीरो, तो यहां पर है जीरो, क्यू वन पर हमने माना है जीरो और क्यू टू पर भी हमने क्या माना है जीरो। अब ध्यान समझना, यहां पर नॉर गेट का कोई भी प्रोपगेशन डिले नहीं दिया गया है, यानी कि हम इसे आदर्श यानी कि आइडियल मान के चलने वाले हैं। मींस इसका कोई भी प्रोपगेशन डिले नहीं है, इसको जैसे सिग्नल मिलेगा भाई साहब ये ले जाओ आप, ये प्रोपगेट कर देगा। अंडरस्टूड है? ओके, यहां पर मिला वन, यानी कि डी पर आ गया है वन, इस डी को क्या मिलेगा बोलो जीरो, इस डी को क्या मिलेगा जीरो। अच्छा क्यू वन है वही तो है, क्यू नॉट है वही है, और इस पर जो आया है वो कहां से आया, नॉर गेट के आउटपुट से आया है। अब सारी तैयारी हो चुकी है, यानी कि डी यहां पर वन है, ये वाला जीरो है, ये वाला जीरो है। ऑलराइट, अब आपने फर्स्ट क्लॉक अप्लाई की तो क्या होगा देखो जरा। अच्छा, फर्स्ट क्लॉक अप्लाई की तो यहां पर जो वन है वो डी फ्लिप फ्लॉप क्या करता है, वन भेजने पर वन जनरेट करता है, जीरो भेजने पर जीरो जनरेट करता है, तो क्यू नॉट क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ऑलराइट, बिल्कुल। डी पर जीरो भेजा, डी पर क्या भेजा, जीरो भेजा, तो इसको क्या मिलेगा, क्यू वन को मिलेगा जीरो। ओके, यहां पर भी जीरो भेजा तो क्यू टू को क्या मिलेगा, जीरो।
मतलब अभी फर्स्ट क्लॉक पल्स कंप्लीट हुई और हमारे पास यहां पर ये आउटपुट जनरेट हो गया। देखो यहां पर ये लिखा है आउटपुट, ये जनरेट हो गया। ओके, अब हम सेकंड क्लॉक अप्लाई करेंगे गाइस, उससे पहले हमें ये पता लगाना पड़ेगा या हमें यहां पर लिखना पड़ेगा कि डी पर पहले बारे इस पर क्या है, डी पर, इस डी पर क्या है, इस डी पर क्या है, क्योंकि सिंक्रोनाइज हैं। जैसे ही सेकंड क्लॉक अप्लाई करेंगे साइमल्टेनियसली सभी फ्लिप फ्लॉप ऑपरेट होना शुरू हो जाएंगे। तो आपको ध्यान ये देना यहां पर कि हम सेकंड क्लॉक अप्लाई करें उससे पहले यहां पर इनपुट्स क्या होंगे। तो देखिएगा क्यू नॉट, क्यू टू पर क्या है, जीरो है, ओके, क्यू टू पर जीरो है। क्यू वन पर क्या है, यहां भी जीरो है। क्यू नॉट पर क्या है, वन है। तो दोस्तों आप जानते हैं क्यू नॉट पर जो वन है वो इसके लिए इनपुट का काम करेगा, क्यू वन पर जो जीरो है वो इसके लिए इनपुट का काम करेगा, यहां पर जो जीरो है वो इसके लिए इनपुट काम करेगा। देखो अब जीरो इधर गया, जीरो इधर गया, नॉर गेट जीरो जीरो भेजेंगे तो जनरेट करेगा वन, यानी कि यहां पर अब आ चुका है वन। ध्यान से समझना, इस पर इनपुट वन है, इस पर भी इनपुट वन है, इस पर इनपुट जीरो है। अब हमने सेकंड क्लॉक अप्लाई कर दी। अब अप्लाई करिए सेकंड क्लॉक। देखिए फर्स्ट क्लॉक अप्लाई कर दी, उसके बाद हमने सेटअप टाइम दिया। सेटअप टाइम के दौरान इन सभी पर यहां से डेटा यहां पहुंच गया, ऐसे समझ लो आप, यहां से यहां पहुंच गया और यहां से प्रोपेगेट हो गया यहां आ गया, वो हम बोलते हैं सेटअप टाइम जिसको। अब सेटअप टाइम आपने दिया जिस दौरान सभी इनपुट पर डेटा रेडी हो चुका है। अब आपने सेकंड क्लॉक अप्लाई कर दी, तो जैसे ही सेकंड क्लॉक हम अप्लाई करेंगे तो क्या होगा बोलो, क्यू नॉट पर डी पर भेजा है वन, क्यू नॉट को मिलेगा वन, ओके। इस डी पर भेजा है वन, क्यू वन पर हो जाएगा वन, इस डी पर भेजा है जीरो, क्यू टू पर हो जाएगा जीरो। तो दोस्तों जनरेट हो गया है zero one one. Guys zero one one यहां पर जनरेट हो चुका है, ओके। अभी हमने सेकंड क्लॉक कंप्लीट कर दी। अब थर्ड क्लॉक अप्लाई करने से पहले हम यहां पर फिर से इनपुट को रेडी कर देंगे। बोलो क्या है, Q2 पर है जीरो जीरो, क्यू वन पर है वन, क्यू नॉट पर है वन, बिल्कुल सही है, यहां तक की बात समझ में आ रही है सभी को, ओके। अच्छा जी, क्यू नॉट पर वन है, क्या वो इसका इनपुट है? बिल्कुल। अच्छा क्यू वन पर जो इसका इनपुट है, बिल्कुल। क्यू टू देखिए, क्यू टू पर जीरो, क्यू वन पर वन, जीरो वन कॉम्बिनेशन किसको मिलेगा? नॉर गेट को मिलेगा, बिल्कुल। जीरो वन नॉर गेट, जीरो और वन जीरो, तो इसको मिलेगा जीरो। अब हम थर्ड क्लॉक पल्स अप्लाई करेंगे। सी थर्ड क्लॉक पल्स आपने अप्लाई करी तो देखो क्या होगा, यहां पर क्यू नॉट पर क्या जनरेट होगा, जो डी पर है अप्लाइड है, यानी कि जीरो, ओके। इस डी पर क्या अप्लाइड है, वन, तो क्यू वन पर जनरेट हो जाएगा वन।
इस डी पर क्या अप्लाइड है? वन, तो Q2 पे क्या जनरेट हो जाएगा? जीरो, यानी कि जनरेट हो गया है जीरो वन जीरो। इतनी बात समझ में आ रही है सभी को? कोई कंफ्यूजन की गुंजाइश यहां तक नहीं है। आगे बढ़िए। चलिए अब हम बात कर रहे हैं किसकी? फोर्थ क्लॉक पल्स की। लेकिन फोर्थ क्लॉक पल्स अप्लाई करने से पहले हमें देखना पड़ेगा कि किस फ्लिप फ्लॉप पर क्या इनपुट अप्लाइड है। ध्यान दीजिएगा। अ, सबसे पहले देखें Q2, Q1, Q0 की वैल्यूज क्या क्या है। Q2 पर है जीरो जीरो, Q1 पर है वन और Q0 पर क्या है? बोलो, Q0 पर क्या है? जीरो। क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं इस Q0 का जीरो इसके लिए इनपुट है? बिल्कुल। इस Q1 का वन इसके लिए इनपुट है? बिल्कुल। अच्छा, Q2 पर जीरो है, Q1 पर वन है, जीरो वन इसको मिलेगा नॉर गेट पर, तो यहां पर क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा। बात समझ में आ गई इतनी? चलिए अब हम अप्लाई करते हैं फोर्थ क्लॉक पल्स। इस पर जीरो, इस पर जीरो, इस पर वन अप्लाइड है। फोर्थ क्लॉक पल्स आपने अप्लाई कर दी, देखिए क्या होगा। <clears throat> ध्यान दीजिए, जीरो इधर से प्रोपेगेट हो गया, कहां गया? क्यू नॉट पर क्या बन गया? जीरो। ओके, इस पे जीरो चला गया, क्यू वन पर भी क्या आ गया? जीरो, और इस पर चला गया वन, यानी कि क्यू टू पर आ गया है वन। अब जनरेट हो गया है वन डबल जीरो। ओके, इतनी बात समझ में आ गई यहां तक। चलिए अब हम बात करते हैं fourth, uh, sorry, fifth clock pulse पर क्या होगा। लेकिन फिफ्थ से पहले हमें जो इनपुट है वो तैयार करना पड़ेगा। तो देखिए Q2 पर है वन, Q2 पर है वन, Q1 पर है जीरो, Q1 पर है जीरो, Q0 पर है जीरो, ये अप्लाइड है। अब Q1 Q2 पर जीरो वन कॉम्बिनेशन है, यानी कि नॉर गेट पर भेजेंगे जीरो वन, तो यहां पर क्या जनरेट कर देगा? जीरो। क्लियर है? चलिए यहां पर जीरो है, यहां पर जीरो है, यहां पर भी जीरो ही है। चलिए अब हमने फिफ्थ क्लॉक पल्स अप्लाई की, तो देखते हैं क्या होता है। जैसे ही फिफ्थ क्लॉक आपने अप्लाई की तो जो डी इस पर जीरो है वो क्यू नॉट पर पहुंच गया, जीरो जीरो। इतनी बात क्लियर है। इस पर जो जीरो है वो क्यू वन पर पहुंच गया, जीरो। इस पर जीरो है उसको पहुंच गया क्यू टू पर जीरो। अब जरा ध्यान से समझना, देखिए जीरोथ क्लॉक पर हमारे पास, यानी कि हमने क्लॉक अप्लाई नहीं की उससे पहले हमारे पास क्या था? All zero. ऑल जीरो से नेक्स्ट स्टेट क्या आई? जीरो जीरो वन। उसके बाद नेक्स्ट स्टेट क्या आई? जीरो वन वन। इसके बाद नेक्स्ट स्टेट क्या आई? जीरो वन जीरो, फिर आया वन डबल जीरो, फिर आ गया जीरो जीरो जीरो। क्या अब आप बता सकते हैं कि इसके बाद वाली क्लॉक यानी कि सिक्स्थ क्लॉक पर क्या आएगा? तो मुझे एक बात बहुत क्लियरली इसमें समझ में आ रही है, वो ये है कि सिक्स्थ क्लॉक पर वही आएगा जो फर्स्ट क्लॉक पर आया था। यस और नो? क्या आप इस बात से सहमत हैं?
फर्स्ट क्लॉक पर जो आया था वही सिक्स क्लॉक पर जनरेट होना चाहिए। क्यों होना चाहिए बोलो? क्योंकि जब भी Q2, Q1, Q0 की वैल्यू ऑल जीरो होती है तो उसकी नेक्स्ट स्टेट जीरो जीरो वन होती है। अच्छा, बहुत बढ़िया। अच्छा, जीरो जीरो वन जब जनरेट होती है तो उसकी नेक्स्ट स्टेट होती है जीरो वन वन। यस और नो? बिल्कुल। जीरो वन वन जब जनरेट होती है तो उसकी नेक्स्ट स्टेट यानी कि एट्थ क्लॉक पर जनरेट होता है zero one zero. Am I right और not? Yes. At ninth clock if I see zero one zero के बाद नेक्स्ट स्टेट होती है वन डबल जीरो। यही चमत्कार चल रहा है इसके अंदर। तो अगर आप ध्यान से देखें तो इसके अंदर ट्रिपल जीरो, इसके बाद आता है zero zero one, yes और नो? यस। फिर आता है जीरो वन वन, फिर आता है जीरो वन जीरो और फिर आता है वन डबल जीरो। क्या यही स्टेट जनरेट हो रही है बार बार? एक बार ध्यान से देख लो इसको, वन डबल जीरो यही स्टेट जनरेट हो रही है। डेसिमल भी चाहो तो लिख लो, ऐसा मन कर रहा है तो डेसिमल भी हम इसका लिख सकते हैं। क्या आएगा बोलो? जीरो वन थ्री टू फोर। कितने डिफरेंट आउटकम्स हैं गाइस? एक दो तीन चार पांच, फाइव डिफरेंट आउटकम जनरेट हो रहे हैं। और आप कितने ही नंबर ऑफ साइकिल्स तक इसको ऑपरेट कराते रहें और आप एक चीज ध्यान देंगे कि यही पांच आउटपुट्स बार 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 यहां पर रिपीट होते रहेंगे। तो ये कितनी बाई फ्रीक्वेंसी का, अ, हमने काउंटर डिजाइन कर लिया, डिवाइड बाय फाइव का। Option A is the right answer. First option will be the correct answer of this question. So I would like to say guys, ये क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पे बेस्ड है, तो मॉडरेट टू टफ आप इसे कंसीडर कर सकते हैं, बट मैं कहूंगा ये मॉडरेट क्वेश्चन है। कॉन्सेप्ट की स्टडी अगर हमने की हुई है तो इस क्वेश्चन में कुछ भी ऐसा नहीं है जिसमें आप आके उलझ जाएं। उलझ, उलझने वाले क्वेश्चंस जो होते हैं, जो गलती करवा सकते हैं, उलझ जाते हैं जिनमें, उनको मैं मानता हूँ डिफिकल्ट होते हैं। बाकी जो, अ, कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हैं, एनालिसिस तो करना पड़ेगा। क्वेश्चंस में एनालिसिस GATE में आपको करना ही होता है। तो जो एनालिसिस पर बेस्ड क्वेश्चन है उनको मॉडरेट रखा जा सकता है, उनको हम इनफैक्ट अगर कॉन्सेप्चुअल हम सही तरीके से पढ़ रहे हैं तो उनको आसान भी मान सकते हैं। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि क्वेश्चन आसान है सर, इसको मॉडरेट क्यों बोल रहे हैं। I am just saying in the sense of कि मॉडरेट मतलब जिसमें एनालिसिस करना हो। अब इसमें एक आध क्लॉक अगर आपने गड़बड़ कर दी तो होगा ये कि आप इसमें समय खराब कर सकते हैं। तो that's why it is moderate. Okay, बाकी कॉन्सेप्चुअली कोई बहुत हैवी कॉन्सेप्ट इसमें अप्लाइड नहीं। जनरल अंडरस्टैंडिंग जिसकी अच्छी है काउंटर की, वो आसानी से इस क्वेश्चन को आंसर कर पाएंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले सेशन में, जहां पर हम बात करेंगे कुछ और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के बारे में। इन द लास्ट थ्री इयर्स कैसे क्वेश्चंस आए हुए हैं GATE electronics, electrical and instrumentation branch में। So that's all for the today session. Thank you so much for watching.